नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Important plus चैनल की नई वीडियो में। दोस्तों, आपने थंबनेल में देखा होगा, इस वीडियो में हम राजस्थान के बेरोजगारी भत्ते के नियम की बात करने वाले हैं, कैसे वो नियम फ्रॉड है। वो नियम है पीजी का। आपका भी अगर भत्ता स्टॉप हुआ है तो आप ये वीडियो ज़रूर लास्ट तक देखें, या फिर आप जो भी हैं ये वीडियो लास्ट तक देखें, क्योंकि ऑब्जेक्शन आपके लिए भी आ सकता है। और उसके बाद क्या करना है, जिनका स्टॉप हो गया उनको क्या करना है, नियम क्या है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। पहले हम जानते हैं कि विरोधाभास हुआ कैसे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन से देखते हैं, ठीक है। इस चैनल पर बेरोजगारी भत्ते की latest update की वीडियो मैं डालता रहता हूँ, इसलिए आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से ज़रूर प्रेस कीजिएगा। दोस्तों, जो युवा संबल योजना आई थी दो हज़ार उन्नीस में, इसको बदला गया था। इसकी जो पैसे भी हैं वो भी बढ़ा दिए गए थे। जो भत्ता मिलता था पाँच सौ छः सौ से उसको तीन हज़ार और पैंतीस सौ कर दिया गया। लेकिन उसमें एक शर्त लिखी थी कि जो लोग पीजी कर रहे हैं, मतलब पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं, M A कर रहे हैं, एम एस सी कर रहे हैं, एम कॉम कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेट या रेगुलर, वो भत्ता नहीं ले सकते। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन था, मैं आपको वो दिखा देता हूँ और कैसे उसका अपोजिट कहाँ है, कैसे है ऑफिशियल, वो मैं आपको बताऊँगा आपको क्या करना है, ठीक है। तो देखते हैं हम राजस्थान बेरोजगारी भत्ता की ऑफिशियल वेबसाइट, ठीक है। देखिए, ये राजस्थान की ऑफिशियल वेबसाइट है भत्ते की। तो वो फ्रॉड नियम कैसे, आप वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। हो सकता है आपका ये भत्ता रुक गया होगा किसी का, क्योंकि इस बार बहुत सारे ऑब्जेक्शन आए थे, उसमें ये ऑब्जेक्शन भी था कि पीजी करने की वजह से बंद कर दिया गया। बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आप लास्ट वीडियोज़ में पढ़ सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, आप देख सकते हैं, राजस्थान की ऑफिशियल है, ठीक है। Employment dot livelihoods dot Rajasthan dot government dot in. देखिए, इसमें ये युवा संबल योजना का जो नोटिफिकेशन आ रहा है, ये वही नोटिफिकेशन है, इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। दोस्तों, भत्ते से संबंधित हर समस्या का सॉल्यूशन, latest update इस पर डाली जाती है। आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों, ये नोटिफिकेशन था, पूरी योजना थी श्रम एवं नियोजन विभाग का। इसमें हम देखते हैं सीधा अपात्रता की जो पॉइंट है उनको बिंदु देखते हैं। देखिए, ये अपात्रता इस योजना के अंतर्गत आप इसका देखिए पॉइंट नंबर दो देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि इस प्रकार के बेरोजगार जो कि स्नातक यानी यूजी, स्नातक यानी यूजी या ग्रेजुएशन बोल सकते हैं, उपाधि के पश्चात ही अपना शिक्षा जो निरंतर रख रहे हैं वो लोग भत्ता नहीं ले सकते, ये नियम कहता है, ठीक है। जो दो हज़ार उन्नीस का नोटिफिकेशन था वो इस पर आप साइन देख सकते हैं, जो योजना चालू हुई थी।
इसमें ऊपर इस पर साइन होंगे। तो दोस्तों इसका मतलब है हम अगर कर रहे हैं ये ग्यारह छः दो हज़ार उन्नीस लगभग तब के नोटिफिकेशन है। तो इसका मतलब है, और इसके ऑब्जेक्शन इस नियम के आधार पर आए भी हैं बहुत सारे दोस्तों के, शायद इस वीडियो में भी कमेंट करेंगे, आप कमेंट सेक्शन ज़रूर चेक करें। तो दोस्तों इसका विरोधाभास कहाँ से हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ कि दूसरा पॉइंट कहाँ है। अब आप जनसूचना पोर्टल सर्च कीजिए जहाँ पर योजनाएं अब मिलती हैं, उसकी वीडियोज़ में भी डालता हूँ। तो जनसूचना पोर्टल पर हम जब जाएंगे तो देखिए इसमें ये योजनाएं सारी, इसको बैक लो, जनसूचना पोर्टल, देखिए योजनाओं की जानकारी, ये पी डी एफ एक फॉर्मेट है जिसमें सारी योजनाएं दी हुई हैं। तो इसमें हम देखते हैं दोस्तों ये आ, आज ये वेबसाइट अपडेट हो गई। यहाँ पर योजनाओं की जानकारी में एक पी डी एफ डाउनलोड होता होता था। आपने अगर किया हो, जब ये नई जनसूचना पोर्टल आया था तो एक डॉक्यूमेंट था जिसमें सारी योजनाओं की जानकारी थी। अभी इसमें योजनाओं की जानकारी ऐसे आ रही है। मैं आपको वो डॉक्यूमेंट मैंने डाउनलोड कर रखा है, इसमें ढूंढनी पड़ेगी, लेकिन मैं डॉक्यूमेंट आपको सीधा दिखा देता हूँ। उसमें योजना दोस्तों ये डॉक्यूमेंट है जो मैंने डाउनलोड किया था उन्नीस नवंबर को कर लिया था मैंने डॉक्यूमेंट स्कीम का पूरी का। इस पर हम देखेंगे स्कीम, इसमें सारी स्कीम दी हुई है राजस्थान की, आप देख सकते हैं केंद्र एवं राज्य सरकार की सब योजनाएं इसमें, ठीक है। इसमें हम बेरोजगारी भत्ते की देखते हैं। ये मुख्यमंत्री युवा संबंध बेरोजगारी भत्ता योजना इक्यानवे नाइन्टी वन, ठीक है, ये हम देख लेते हैं दोस्तों। और बहुत सारे लोग जो पी जी कर रहे हैं भत्ता ले भी रहे हैं। पहले हम ये पॉइंट देख लेते हैं, उसके बाद डिस्कस करते हैं। देखिए ये मुख्यमंत्री युवा संबल बेरोजगारी भत्ता योजना, तो इसमें हम देखते हैं पात्रता की शर्तें, दस्तावेज, ठीक है, और ये इसमें स्कीम की लिखे हुए हैं इतने, है ना। तो इसमें देखते हैं हम कि पात्रता की शर्तों में आप देख सकते हैं उम्र दे रखी है और वार्षिक आय दो लाख से कम, ये तो पहले की है। एक सदस्य, दो से अधिक सदस्य नहीं ले सकते, ये भी ठीक है। जिन्होंने स्नातक डिग्री पाठ्यक्रम पूरा किया है या मास्टर डिग्री की पढ़ाई कर रहे हैं, इस योजना हेतु आवेदन कर सकते हैं। ये पॉइंट देखिए दोस्तों, मास्टर डिग्री की पढ़ाई हेतु जो कर रहे हैं पढ़ाई, वो आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों ये पॉइंट पढ़ के फिर क्योंकि बहुत सारे लोग मेरी नज़र में ऐसे हैं जो भत्ता ले रहे हैं और पीजी भी किया है उन्होंने और कर रहे हैं। एक नहीं, मैं आपको दस बता सकता हूँ जो लोग पीजी भी कर रहे हैं, चाहे एमएससी कर रहे हैं, M A, M com, private हो या रेगुलर, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं आया। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ऑब्जेक्शन आए थे। आप लास्ट वीडियोज़ के कमेंट चेक करें, उसमें बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स हैं। तो दोस्तों अगर आपका बंद हो गया है तो आप लोग शिकायत करें वन एट वन पर, या फिर वन एट वन पर करें, और उसके अलावा आप जयपुर की जो ईमेल आईडी है इस डिपार्टमेंट की, आप उनको ईमेल करें सब लोग, ठीक है। आप दोनों चीज़ बताएं कि पहले ये नियम था और अब ये नियम है, ये डॉक्यूमेंट ऐसे लिखा हुआ है जन सूचना पोर्टल में, तो ऐसा क्यों किया जा रहा है, फ्रॉड नियम क्यों है, जो एग्जैक्ट रूल है उसको वो बताएं डिपार्टमेंट वाले। या तो सबका भत्ता रोका जाए या फिर सबको जिनका रुक गया उनका वापस चालू किया जाए। तो आप लोग ज़रूर वन एट वन पर शिकायत करें। बहुत सारी शिकायत पहुंचने पर डिपार्टमेंट ध्यान ज़रूर देगा कि योजना ऐसे कैसे लिखी गई, ठीक है, ये कंडीशन और कौन सी कंडीशन सही है, क्योंकि दोनों तरह के लोग हैं। ऐसे भी लोग हैं जो पीजी कर रहे हैं और भत्ता ले रहे हैं, और ऐसे भी हैं जो पीजी कर रहे थे उनको ऑब्जेक्शन आया है। तो इसमें फ्रॉड क्या है, सही नियम क्या है, गलत क्या है, इसको डिपार्टमेंट में ही क्लियर कर सकता है। तो आप लोग वन एट वन पर ज़रूर शिकायत करें, उसके बाद कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सभी दोस्तों को शेयर करें।